स्वागत है दोस्तों। और आज का टॉपिक में दोस्तों बात करेंगे कि किस तरीके से आप कॉस्ट ऑफ द construction, खर्च जो है construction को लेकर किस तरीके से कम कर सकते हैं। तो एक construction काम होने के लिए ढेर सारी चीज़ों को होना ज़रूरी है, जैसे कि लेबर काम करेगा, वर्क करेगा ड्यूरेशन के वाइज से, तो जाकर मटेरियल हो गया। तो हर एक चीज़ का अपना अपना रोल है construction के दौरान में, ठीक है। तो इतना चीज़ आप ये समझ लीजिए कि हर एक चीज़ कहीं ना कहीं construction को इफेक्ट कर रहा है। तो सबसे ज़्यादा अगर खर्च का बात करें तो आपको लेबर से लेकर ड्यूरेशन कितना समय लगेगा, मटेरियल को लेकर, वर्क को लेकर, सभी चीज़ पर आप अपना नियंत्रण आप कर सकते हैं किस तरीके से कॉस्ट को आप रिड्यूस करना है। पर सबसे ज़्यादा अगर कॉस्ट को रिड्यूस करना चाहते हैं तो आपको करना ज़रूरी है कंस्ट्रक्शन मटेरियल में, ठीक है। कंस्ट्रक्शन मटेरियल में आपको सीमेंट हो गया, ब्रिक हो गया, गिट्टी, बजरी, सरिया, इसके बाद door, window, fitting, marble, tiles, grill, paint, ये सभी चीज़ आपका कंस्ट्रक्शन मटेरियल है। और अगर आप कंस्ट्रक्शन मटेरियल को अच्छी तरीके से जांच कर, अच्छी तरीके से यूटिलाइज करके अपना construction में काम करवाते हैं उस तरीके से, तो यहाँ से आप काफ़ी ज़्यादा खर्च जो है आप रिड्यूस करके construction आप अपना काम जो है आगे बढ़ा सकते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि सबसे ज़्यादा जो यूज किया जाता है वो अपना ब्रिक हो गया, ठीक है। ब्रिक या फिर ब्लॉक, ठीक है। आप कौन सा क्या यूज करना है, ब्रिक यूज करना है कि ब्लॉक, वो आप पर डिपेंड है, ठीक है। तो ब्रिक आप ऐसे करके यूज कीजिए कि लोकली जो आपके मार्केट एरिया सराउंडिंग में कौन सा ईंट है, लाल ईंट जो कि अपना सस्ता है और एक तरह से स्ट्रेंथ भी होना चाहिए, फर्स्ट क्लास ब्रिक जैसे होना चाहिए, ताकि आप अच्छी तरीके से आसानी से आप construction में यूज कर सकते हैं। और दूसरा बात यह भी दोस्तों कि फर्स्ट क्लास ब्रिक जो रेड क्ले ब्रिक है, उसके इंस्टीड में, उसके बजाय आप फ्लाई ऐश ब्रिक भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। फ्लाई ऐश ब्रिक क्या होता है कि आपको कॉस्ट भी लगभग आपका 20 से लेकर 25% जो है फ्लाई ऐश ब्रिक का कॉस्ट रिड्यूस रहता है लाल ईंटे के इंस्टीड में, ठीक है। तो उतना कॉस्ट भी रिड्यूस रहेगा और अपना जो स्ट्रेंथ है वो अपना स्ट्रेंथ कंपैरिजन आपको बराबरी मिलता है रेड क्ले ब्रिक और फ्लाई ऐश ब्रिक में, ठीक है। तो फ्लाई ऐश ब्रिक आप यूज कीजिए रेड क्ले ब्रिक के इंस्टीड में। दूसरा बात यह है कि दोस्तों ब्लॉक, ठीक है, तो ब्लॉक अगर ब्रिक आप यूज नहीं करना चाहते तो ए सी ब्लॉक यूज कीजिए, जो एरोबिक एरेटेड कंक्रीट ब्लॉक है वो यूज कीजिए। एक वो अपना लाइट वेट हो गया, ड्यूरेबल है, ठीक है। और दूसरा बात थर्मल रेजिस्टेंस के कारण से, थर्मल लो थर्मल रेजिस्टेंस के कारण से आपको इलेक्ट्रिसिटी जो आप जैसे कि गर्मी मौसम में पंखा चलाइएगा, एसी चलाइएगा, तो उस जगह पर तो उस जगह पर आप एसी ब्लॉक अगर यूज़ करते हैं तो लो आपको जो कस्ट लगेगा इलेक्ट्रिसिटी वो अपना कम रहेगा। तो इस तरीके से भी आप अच्छी खासा जो रिड्यूस कर सकते हैं construction का कॉस्ट को लेकर, तो वो आप इस तरीके से कर सकते हैं कि फ्लाई एश ब्रिक लगा लगा लीजिए या फिर एसी ब्लॉक लगा लीजिए। दूसरा बात, अगर लाल ईंट ही लगाना है तो लो कॉस्ट जो ब्रांडेड है फर्स्ट क्लास ब्रिके में जो आता है कैटेगरी में, तो उस तरीके का ब्रिक आप लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं सीमेंट को लेकर। तो सीमेंट के मामले में आप किस तरीके से रिड्यूस कर सकते हैं construction कॉस्ट। तो सीमेंट पहले ये चेक कर लीजिए कि लोकली जो अवेलेबल आपके मार्केट, आपके लोकली में जो अवेलेबल है, रिडली अवेलेबल, ज़्यादातर अवेलेबल, तो उस तरीके का सीमेंट आपको कॉस्ट कम रहता है, तो उस तरीके का आप रोज सकते हैं। तो उस तरीके से आप रोज सकते हैं। उसके बाद कितना होता है कि ब्रांडेड सीमेंट जो होता है, जो कि अपना मार्केटिंग कई जगह पर करने के बाद उसका जो मार्केट ज़्यादा, क्वांटिटी ज़्यादा बिक्री होने के कारण से उनका जो कॉस्ट रहता है वो अपना कम रहता है, ठीक है। तो ये आप जांच पड़ताल करके मार्केट में, तब उसके बाद कौन सा आपको यूटिलाइज करना है अपने construction में, वो आप देख सकते हैं, ठीक है। दूसरा बात यह है कि सीमेंट में आपको ओपीसी और पीपीसी मिलेगा। तो पीपीसी अगर यूज करना चाहते हैं वो भी आपको आ, अगर प्रायोरिटी आप देते हैं ओपीसी के प्रायोरिटी पीपीसी भी आता है, क्योंकि जैसे कि अगर ओपीसी आप करना चाहते हैं तो कंक्रीटिंग जो वर्क है आपको फ्रेम वर्क, जैसे कि बीम हो गया, कॉलम हो गया, स्ट्रक्चर स्लैब हो गया, तो इस तरीके का स्ट्रक्चर में आप ओपीसी दे दीजिए। और पीपीसी जा जैसे कि फ्लोरिंग का, टाइल्स का पीपीसी बनाना है तो प्लास्टरिंग करवाना है, तो वहाँ पर आप पीपीसी यूज़ कर सकते हैं। इससे भी आपका कॉस्ट रिड्यूस रहेगा। और पीपीसी का फ़ायदा भी है कि पीपीसी में आपको क्रैक डेवलप जल्दी नहीं आता, ठीक है। तो आप ये चीज़ देख लीजिए कि ओपीसी कौन जगह पर लगाना है, तो वहाँ पर ओपीसी लगा दीजिए और कॉस्ट रिड्यूस भी हो जाएगा आप पीपीसी अगर आप लगाते हैं जिस जगह पे आपको पीपीसी लगाना है। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि लकड़ियों को लेकर, ठीक है। तो वुडन स्ट्रक्चर जो भी आपको खिड़की हो गया, दरवाज़ा हो गया, पैनल हो गया दोनों का, तो यहाँ पर वुडन अगर आप ना रोज कर अगर जो मार्केट में अभी अवेलेबल है पीवीसी, यूपीवीसी, अगर ये यूज कर लेते हैं या फिर अल्युमिनियम, तो ये अगर यूज करते हैं तो आपको 30% रिड्यूस रहेगा आपका कॉस्ट, ठीक है। तो आप ये देख लीजिए जहाँ पर आपको यूपीवीसी विंडो लगाना है, पीवीसी या फिर अल्युमिनियम, तो वहाँ पर आप वुडन को हटाकर आप यूपीवीसी या पीवीसी लगा सकते हैं। इसी तरीके से आपको बाथरूम हो गया, टॉयलेट बाथरूम हो गया, स्टोर रूम हो गया, और ऐसी जगह जहाँ पर पानियों का एरिया है, वेट एरिया है, भीजा हुआ एरिया है, तो यहाँ पर बालकनी हो गया, इस तरीके का जगह पर आप पीवीसी जो डोर आता है, अल्युमिनियम डोर आता है, वो लगा लीजिए, ठीक है। तो इससे क्या रहेगा, आपका 30% रिड्यूस भी रहेगा। और जो जैसे कि अगर आप यूज करते हैं वेट एरिया में, वेट एरिया में पीवीसी या फिर यूपीवीसी अल्युमिनियम, तो वेट एरिया आपको इफेक्ट नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि वाटर रेजिस्टेंट रहेगा।
अगर आप वुडन लगाते हैं तो जल्दी से वो अपना सर गल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके के जगह में आप यूपीवीसी, पीवीसी डोर विंडो आप लगाकर भी आप अच्छा खासा construction कॉस्ट जो है रिड्यूस कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि फ्लोरिंग में जो आप टाइल्स देते हैं, मार्बल देते हैं, साथ में जो स्लैब जो टॉप आपको किचन का स्लैब टॉप रहता है उसमें जो ग्रेनाइट देते हैं, तो इसमें आप किस तरीके से कॉस्ट रिड्यूस कर सकते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं मार्बल का, ठीक है। तो मार्बल का आपको मार्केट में अपना अपना साइज रहेगा दो बाई दो, दो बाई चार स्क्वायर फीट, ठीक है। तो इस तरीके का साइज, तो आपको साइज उसी तरीके से लगाना है जिससे कि आपका जो वेस्टेज है वो अपना कम रहे, ठीक है। तो इसी तरीके से टाइल्स भी आप इसी तरीके से यूज कर सकते हैं। और बात है कि टाइल्स आप सीमेंट मोसैक टाइल यूज कीजिएगा, इससे क्या होता है कि आपका जो कॉस्ट है टाइल्स को लेकर, टाइल्स में आपको सस्ता पड़ेगा सीमेंट मोसैक टाइल्स, ठीक है। तो टाइल्स आप अगर कॉस्ट रिड्यूस करना चाहते हैं टाइल्स को लेकर, तो टाइल्स में आप सीमेंट मोसैक टाइल्स लगाना है। और साथ में जैसे कि अगर टाइल्स हो गया, मार्बल हो गया, तो आपका लोकली मार्केट में जो अवेलेबल है, जो सस्ता है, उसी तरीके से आप आ, उसी ब्रांडेड का मार्बल या टाइल्स आपको लगाना है। साथ में आपको वेस्टेज को लेकर ध्यान देना है कि ज़्यादातर वेस्टेज हो जाता है, तो वेस्टेज का जो टुकड़ा भाग रहता है, तो उस तरह का टुकड़ा भाग को जैसे ग्रेनाइट हो गया, मार्बल्स हो गया, टाइल्स हो गया, तो कहाँ पर आप यूज़ करता है करना चाहिए। तो जैसे कि इस स्टेयरकेस का जो राइजर रहता है, जो राइजर रहता है छः इंची, तो उस तरीके का जगह पर आप लगा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि ग्रेनाइट अगर बच गया है आपका टॉप <clears throat> किचन का स्लैब टॉप मस्ट करने के बाद भी, तो उस तरीके से जो ग्रेनाइट है आप वहाँ पर लगा सकते हैं। साथ में आपको स्केटिंग जो होता है, जो फ्लोर टाइल्स लगाने के बाद चारों तरफ जो होता है अपना रूम का, ठीक है, छः इंची का, तो उस तरह का जगह पर भी आप जो वेस्टेज रहेगा तो वो वेस्टेज को आप यूटिलाइज कर सकते हैं इस तरीके का स्कर्टिंग में और स्टेयरकेस का स्टेयर्स में जो राइजर्स हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप कॉस्ट रिड्यूस कर सकते हैं फ्लोरिंग के मामले में। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि अपना जो इलेक्ट्रिक का फिटिंग करवाते हैं तो वहाँ पर आपको जो यूज किया जाता है, जैसे कि प्लग हो गया, स्विच हो गया, सॉकेट हो गया, तो मार्केट में आपको लोकली अवेलेबल ब्रांडेड भी रहेगा जो कि अपना सस्ता रहेगा, उसके साथ आपको ब्रांडेड भी रहेगा जो कि अपना यूनिकनेस रहेगा, उसमें मॉडर्नाइज किया गया जाता है, और उस तरीके का स्विच सॉकेट आपको महंगा भी रहेगा, ठीक है। तो अगर कॉस्ट रिड्यूस करना चाहते हैं तो लोकली जो अवेलेबल है वो अपना यूज कीजिए, ठीक है। और लोकली मीन्स ब्रांडेड भी होना चाहिए। अगर यहाँ पर भी अगर आप चाहते हैं कि किस तरीके से रिड्यूस कर सकते हैं और भी ज़्यादा, तो जैसे कि स्टोर रूम हो गया, गेस्ट रूम हो गया, तो यहाँ पर कभी काल मात्र आपको आ, लोग आते जाते या फिर आ, कभी काल ही आपको ज़रूरत पड़ता है उस इलेक्ट्रिकल प्लग को स्विच ऑन ऑफ करने के लिए, तो वहाँ पर आपको इस तरीके का आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसी इससे भी आप अच्छी खासा जो पैसा है आप बचा सकते हैं। तो दूसरा बात अगर बात करें तो आप फिर दूसरा बात यह भी है कि इलेक्ट्रिक सॉकेट ये सब तो ठीक है कि आप लगा लें, पर जो वायर को लेकर अगर बात करें तो वायर आपका ब्रांडेड कंपनी का ही वायर लगवाइएगा अपने इलेक्ट्रिकल फिटिंग में, ठीक है। और इसी तरीके से अगर कॉस्ट रिडक्शन रिडक्शन की बात करें तो जो आपका रेलिंग है, जहाँ पर भी आपका स्टील वर्क हो रहा है, तो वहाँ पर आप एम एस स्टील जो है, एम एस स्टील लगवा दीजिए। एम एस स्टील से क्या है कि आपका कॉस्ट भी अच्छा खासा रिड्यूस रहेगा और अपीयरेंसेस जो आपको देखा में नज़र में आता है वो भी अपना अच्छा रहता है। तो इस तरीके से आप कॉस्ट रिड्यूस कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं फॉल सीलिंग को लेकर कि फॉल सीलिंग अगर आप लगवाना चाहते हैं अपने रूम में, अपने घरों में, तो वहाँ पर आपको दो तरह से आप फॉल सीलिंग लगवा सकते हैं। एक अपना पीओपी है, ठीक है, और दूसरा है अपना जिप्सम। तो दोनों में ये फ़र्क है, पीओपी पीओपी आप अगर लगवाते हैं तो लग, लगभग आपको 25 से लेकर 30 परसेंट आप कॉस्ट रिड्यूशन कर सकते हैं। आ, किसके बिहाफ में आपको अगर जिप्सम बोर्ड नहीं लगाते हैं, ठीक है। तो पीओपी भी आपका अच्छा रहता है क्योंकि एक तरह से पीओपी लगाने में भी आसान है, अपना कॉर्नर पॉइंट में भी पीओपी अच्छी अच्छी तरीके से लग जाता है। आ, बात करें जिप्सम का तो ये अपना कॉस्टली भी है और जो कॉर्नर पॉइंट में अगर लगाने के लिए आप सोच रहे हैं जिप्सम बोर्ड तो वहाँ पर थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं 25 से लेकर 40 परसेंट कॉस्ट रिड्यूस करना फॉल सीलिंग लगवा कर, तो आप पीओपी ज़रूर लगवाइएगा, ठीक है। तो यही था दोस्तों कि टोटल कंस्ट्रक्शन मटेरियल, अगर आप हर एक मटेरियल में इस तरीके से सोचकर और इसी तरीके से आप काम करवाते हैं तो आप अच्छी खासा कॉस्ट जो है हर एक सेक्टर से आप कम कम करके आप अपना काम कंस्ट्रक्शन जो है करवा सकते हैं, ठीक है। तो यही था दोस्तों, उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो अच्छी लगे हो और ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि इसी तरीके का कंस्ट्रक्शन वीडियो मिलता रहेगा आपको। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए गुड।